प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ को बधाई दी है एक्स पर भेजे संदेश में पीएम मोदी ने लिखा शहबाज शरीफ को दूसरी बार पाकिस्तान का प्रधानमंत्री बनने पर बधाई पीएम मोदी ने ये बधाई संदेश तब भेजा है जब शरीफ ने पाकिस्तान के पीएम का पद संभालने के बाद कश्मीर को लेकर जहर उगला था तब ये कयास लगने लगे थे कि भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव अभी कम नहीं होने वाला है लेकिन पीएम मोदी के बधाई संदेश के बाद एक बार फिर ये सवाल उठने लगा है कि क्या दोनों देशों के रिष्टों में जमी बर्फ बिघलने वाली है आखिर विशेशद इस बारे में क्या सोचते हैं आईए जानते हैं शहबाज शरीफ ने सोमवार को पाकिस्तान के प्रधानमंत्रीपद की शपत ली है शरीफ ने ऐसे समय में देश की कमान संभाली है जब पाकिस्तान आर्थिक बधाली से बुरी तरह जूज रहा है पाकिस्तान में इस समय सरकार की पहली प्रात्मिक्ता देश की अर्थ व्यवस्था में सुधार लाने की है पाकिस्तान बिना पडोसी देशों से रिष्टे सुधारे इसे ठीक नहीं कर सकता है यही वजह है कि पाकिस्तान में इस बात की संभावना पर जोड दिया जाता है कि वो भारत से रिष्टे सुधारे पावजूद इसके कई ऐसे कारण हैं जो ये संकेत देते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच अभी रिष्टे सामान ये नहीं होने वाले हैं टेली न्यूस चैनल्स को सब्सक्राइब करें